Hello guys, welcome to your YouTube channel. तो आज एक एरर की सीरीज़ में ये एरर देख लेते हैं। कुछ लोग जो परचेज ऑर्डर या परचेज रिक्विजिशन क्रिएट कर रहे हैं तो उनको ये एरर आ रहा है इन द Dedicated server. तो देख लेते हैं कि इस एरर को कैसे रिजॉल्व करना है और ये एरर आ क्यों रहा है।
चलो भाई।
तो सबसे पहले चलते हैं अपने SAP server पे, लॉग ऑन कर लेते हैं एंड देखते हैं क्या एरर आ रहा है। हम क्रिएट कर लेते हैं purchase order using T code ME21N, then take vendor, take org data, take material, quantity, price and plant. Now check,
कुछ तो गड़बड़ है अभिजीत भट्टाचार्य, कुछ तो गड़बड़ है।
now see, ये एरर आ रहा है delivery date outside period covered by factory calendar, right. So ये एरर आएगा delivery date outside period covered by factory calendar IN, message number ME078। तो ये एरर आ क्यों रहा है? देखो रियल टाइम में अगर ये एरर आता है तो ये फाइनेंस एफआई कंसल्टेंट को रिजॉल्व करना होता है। आप S M A M M consultant उनको बताते हो कि सर हमको ये एरर आ रहा है एंड एरर ये शो कर रहा है, एरर शो कर रहा है कि delivery date outside period covered by factory calendar I N. तो उनको आपको फैक्ट्री कैलेंडर मेंशन करना होगा। लेकिन देखो डिलीवरी डेट तो मैंने यहाँ पर राइट डाली है, ये देखो 2 फरवरी 2023। तो अगर मैं आगे की डेट भी अगर मैं मेंशन करता हूँ यहाँ पे, लेट सपोज 9 फरवरी, तो भी देखो एरर्स फिर भी आएगा, राइट। तो रियल टाइम में इसको कौन रिजॉल्व करता है? एफ आई कंसल्टेंट, ठीक है। लेकिन हम जो है इंटीग्रेशन भी सीख रहे हैं एम एम मॉड्यूल के साथ एफ आई, तो हम लोग इसको देखेंगे कि कैसे रिजॉल्व करेंगे, राइट। सी आपका मैसेज आएगा ME078 delivery date outside period covered by factory calendar, right. ऐसे करके आपको एरर शो करेगा, राइट। सो देखो मैंने मेंशन किया है नोट्स के अंदर कि आप जब भी परचेज रिक्विजिशन या परचेज ऑर्डर क्रिएट करते हो, लेकिन आप Delivery Date जो है आगे की मेंशन करते हो परचेज ऑर्डर से, लाइक आज अगर मैं क्रिएट कर रहा हूँ और मैं 5 भी अगर लेता हूँ तो मेरे को ये एरर शो कर रहा है। तो मैं इसको कैसे रिजॉल्व कर सकता हूँ? आप पाथ के थ्रू भी जा सकते हो एंड टी कोड के थ्रू भी जा सकते हो, ठीक है। तो पहले पाथ के थ्रू जाते हैं, एक नया सेशन ओपन कर लेते हैं using T code backs, using T code slash O I M G, go to I M G, go to SAP NetWeaver, go to general setting, then go to maintain calendar, right. इसके बाद आपको सेलेक्ट करना है Factory Calendar, राइट, एंड आपको जाना है डिस्प्ले में। तो देखो हमारा क्या था Factory Calendar I N, और ये हमने कब, कब सेलेक्ट किया था Factory Calendar I N? जब हमने प्लांट डिफाइन किया था तो वहाँ पर हमने Factory Calendar I N लिया था। तो देख लेते हैं, देखो
लेकिन एक सेकंड।
नो एक मिनट, देखो I N Factory Calendar I N India, इसकी वैलिडिटी कहाँ से है? 2010 टू 2016। तो अगर इसकी वैलिडिटी 2010 टू 16 है, लेकिन अभी हम Delivery Date ले रहे हैं 2023, तो ऑब्वियसली हमको सिस्टम एरर थ्रो करेगा।
अरे देवा ये गड़बड़ है बाबा।
तो सर इसका सॉल्यूशन क्या है? देखो रियल टाइम में तो सॉल्यूशन होता है कि आप अपने कंपनी का अलग से फैक्ट्री कैलेंडर क्रिएट करते हो, क्योंकि आपकी ऑर्गेनाइजेशन में आपको क्लाइंट कहते हैं कि सर हमको तो सिर्फ ये नेशनल हॉलीडेज देने हैं या फिर आठ या दस नेशनल हॉलीडेज देने हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप जो है उनका फैक्ट्री कैलेंडर क्रिएट करते हो,
बात तो सही है। <laughs>
राइट। वो हम एम एम एफ आई, जब M M F I integration वाला पार्ट देखेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे क्रिएट करते हैं फैक्ट्री कैलेंडर। लेकिन
ओके।
ये देखो स्टैंडर्ड दे रखा है इंडियन स्पेशल कैलेंडर 2022 टू 2027। तो ये जो कैलेंडर है वो वैलिड है फ्रॉम 2022 टू 2027, राइट। लेकिन हमने ले रखा था कैलेंडर 2010 टू 2016 I N, तो हमको लेना है अभी कैलेंडर आई आई। कहाँ लेना है? देखो ये नोट्स के अंदर एकदम वेल डिफाइंड मैनर में आपको मेंशन है, ठीक है। Go to S P R O, I M G, S A P NetWeaver, right. ये है आपका पाथ कैलेंडर मेंटेन करने के लिए, राइट। और आप इसके लिए टी कोड भी यूज कर सकते हो, एस सी ए एल। ये आपका पाथ के थ्रू था, आप T code S C A L भी यूज कर सकते हो। ये देखो backslash N, easy access screen open हो गई। Now use T code, what is the T code? S C A L. जिनको टी कोड्स याद रहते हैं वो टी कोड्स के थ्रू जा सकते हैं, जिनको पाथ, अ, रिमेम्बर रहता है वो पाथ के थ्रू जाते हैं। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको अभी एज आप लर्नर हो दोनों के थ्रू जाना है, आपको पाथ के थ्रू भी जाना है, टी कोड के थ्रू भी जाना है। So use a T code S C A L, S C A L enter, right. इसमें आपको फैक्ट्री कैलेंडर सेलेक्ट करना है एंड डिस्प्ले में जाना है। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि जो आपने फैक्ट्री कैलेंडर लिया है, लाइक हमारे केस में हमने I N लिया था, वो वैलिड था फ्रॉम 2010 टू 16, लेकिन जो इंडियन स्पेशल कैलेंडर था आई आई, वो वैलिड था 2022 टू 2027। तो हमको लेना है अपना आई आई। तो यहाँ से आप जाके चेक कर सकते हो कि कौन सा वैलिड पीरियड है आपके करंट पीरियड के अकॉर्डिंग, और आप क्रिएट भी कर सकते हो। वैसे रियल टाइम में ये एफ आई कंसल्टेंट का वर्क होता है, लेकिन हम लोग ये भी सीखेंगे, राइट।
सो ये हम टी कोड के थ्रू भी गए एंड पाथ के थ्रू भी गए। Now look in the notes, एकदम वेल डिफाइंड मैनर में आपको नोट्स में मेंशन है। Use T code S E S C A L, select factory calendar, go to display and Indian special calendar. आपको ये लेना है और आपने ले रखा आई एन, तो ये आपको नहीं लेना है, राइट। सो आपको जाना है डिफाइन प्लांट में एंड आपको फैक्ट्री कैलेंडर चेंज करना है। तो आप पाथ के थ्रू भी जा सकते हो एंड आप टी कोड के थ्रू भी जा सकते हो। तो पहले हम पाथ के थ्रू जाएँगे। तो पाथ तो हमको बहुत अच्छे से पता है इसका, राइट। तो पाथ है आज का S P R O, go to definition, go to enterprise structure, go to definition, go to logistic journal, go to define copy delete check plant, right. And आपको जाना है डिफाइन प्लांट में, डबल क्लिक ऑन दैट। आपको पोजीशन में जाना है, आपको अपना प्लांट देना है। मेरे केस में के एल ज़ीरो वन, आपका जो प्लांट है वो देंगे आप। Enter, select, go to detail. आप ऐसे भी जा सकते हो या फिर इस पर आप डबल क्लिक करके भी जा सकते हो, राइट। नाउ सी क्लिक, हमने फैक्ट्री कैलेंडर लिया था आई एन, राइट। हमको लेना है I I, right. Where is I I? Here it is, Indian special calendar. Enter, save, yes. Now see, अब आपको एरर नहीं आएगा, राइट। अभी अगर मैं इसको क्रिएट करूंगा तो एरर शो करेगा, मेरे को दोबारा से परचेज ऑर्डर का पेज ओपन करना होगा। देखो अभी तो ये एरर शो करेगा मेरे को, तो मैं दोबारा से परचेज ऑर्डर का टी कोड यूज़ करता हूँ, ठीक है। इसको क्लोज करना है, वेंडर हेडर ऑर्ग डाटा, Check, no message issue during check. तो ये हमारा एरर रिजॉल्व हो गया। Now save. तो ये प्रूव है कि आपका परचेज ऑर्डर क्रिएट हो चुका है, standard purchase order created under the number this, right. So ये हम गए थे किसके थ्रू, पाथ के थ्रू। अगर हमको डायरेक्टली डिफाइन प्लांट में जाना है तो हम टी कोड यूज कर सकते हैं ओ एक्स टेन। तो <clears throat> टी कोड से भी देख लेते हैं एक बार, using T code O X ten enter. Position में जाना है, अपना प्लांट सेलेक्ट करना है, enter, select details, now see यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं, एंटर एंड सेव, राइट। तो ये हो गया हमारा एरर रिजॉल्व, राइट। सो देखो नोट्स के अंदर बहुत वेल डिफाइंड मैनर में आपको मेंशन है factory calendar I I, right, enter and save. So SAP dedicated server, जैसे कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं फरवरी में आपके लिए Dedicated server परचेज कर लूँगा, तो वो मैंने परचेज कर लिया है। जिस किसी को भी Dedicated server पर प्रैक्टिस करनी है, बिलीव मी यार, बेस्ट होता है बिगनर्स के लिए Dedicated server पर प्रैक्टिस करना। जितने भी इंस्टीट्यूट्स होते हैं या फिर जितने भी जहाँ से भी आप, अ, क्लासेस लेते हो, वो आपको Dedicated server पर ही प्रैक्टिस कराते हैं। हमारा जो कनेक्शन है, हमारी जो फैमिली है, वो यूट्यूब से कनेक्टेड है। तो मैं आपको, अ, कोई फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ट्रेनिंग दे रहा हूँ, राइट। तो वो लोग क्या करते हैं, आपसे ट्रेनिंग का भी चार्जेस लेते हैं अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल से किसी से सीखते हो तो, एंड आपसे, अ, सर्वर का भी चार्जेस लेते हैं, राइट। या फिर आपसे बोल देते हैं कि मार्केट से आप सर्वर परचेज कर लो। तो देखो यार, सर्वर तो आपको परचेज करना ही होगा, क्योंकि, अ, जैसे अगर वो भी आपको प्रोवाइड करते हैं तो वो भी पहले परचेज करते हैं, देन आपको प्रोवाइड करते हैं। और वो, अ, इसलिए ऐसा करते हैं क्योंकि आपको कन्वीनियंस रहे प्रैक्टिस करने के लिए।
तो का करें भैया?
तो, अ, मेरा भी यही प्लान है कि आपको एकदम एक्चुअल फील देनी है, ठीक है। क्योंकि अगर आप ऑनलाइन सर्वर पर प्रैक्टिस करने जाओगे तो आपको इतने एरर्स आएँगे, इतने बग्स, अ, आपको आएँगे एज अ बिगनर, तो आप वहाँ पर प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे प्रॉपरली।
बात तो सही है। <laughs>
In the dedicated server आपको एरर्स नहीं आएँगे, अगर आएँगे तो आप मेरे को इमीडिएटली बताना, मैं फिक्स करा के देता हूँ। हाँ, अगर SAP MM से रिलेटेड अगर एरर्स आते हैं, लाइक जो अभी एरर आया था, ये तो वैसे एफ आई कंसल्टेंट रिजॉल्व करते हैं, लेकिन अगर ऐसे एरर्स आते हैं तो बहुत अच्छा है, इससे हमको सीखने को मिलता है। लेकिन अगर एरर्स आते हैं जो एबएप की साइड से आते हैं, जो कि एबएप गाई ही फिक्स कर सकता है, तो उस केस में हमको थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, राइट। तो जिस किसी को भी Dedicated server चाहिए, 24 आवर्स के लिए फ्री डेमो है, मेरे को इस पर डीएम करो, ये मेरा WhatsApp नंबर है। एंड सर्वर स्पीड है सिक्सटी फोर जी बी रैम है, two terabyte hard, hard disk है। एंड, uh, इसका ये मतलब नहीं है कि आपको इतना ये स्पेसिफिकेशन चाहिए अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में। अगर दो, uh, रैम हो या चार रैम हो तो वो, सॉरी चार जी बी भी अगर रैम हो तो वो भी चलेगा, राइट। चार या आठ समथिंग जो भी हो वो भी चलेगा। This is, uh, server specification, right. तो आप डेस्कटॉप एंड लैपटॉप कहीं भी यूज़ कर सकते हो। एंड इसका जो चार्जेस है वो 400 पर मंथ है, राइट। एंड आप 24 आवर्स का फ्री डेमो है, जाके चेक करो कैसा सर्वर वर्क करता है। लेना है नहीं लेना वो आपकी चॉइस है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप 24 आवर्स का डेमो तो ज़रूर लो, right. So this is the end of the video. अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो केजरीवाल सर आपसे रिक्वेस्ट करना चाहते हैं,
तो करना।
भाई ने बोला करने का तो करने का।
हाँ तो करो। एंड अगर आपको मेरे एफर्ट्स पसंद आ रहे हैं तो लेक्चर को लाइक करो, राइट, एंड शेयर करो अपने SAP सर्कल्स के साथ। So thank you guys lecture last तक देखने के लिए, थैंक्स अ लॉट।